हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे अंकुरित बीज जो हैं या अंकुरित भोजन का क्या फ़ायदा है, या हमारे प्राचीन काल से हम अपने भोजन में अंकुरित बीजों को क्यों लेते थे काम में। सबसे पहले समझिए कि मान लीजिए ये बादाम है जिसके लिए हमें कहा जाता है कि रात को भिगो के और सुबह इसका छिलका उतार के खाइए। छिलका क्यों उतारना है और रात को क्यों भिगोना है, इसको साइंटिफिक तरीके से समझिएगा। सबसे पहले तो ये जानिएगा कि आपका जो ये बादाम है इसमें अपनी प्रतिरोधक क्षमता है, यानी ये अपने या कोई भी बीज जो है, ये बेसिकली बीज हैं सारे, उनको अपनी सुरक्षा करने का एक प्राकृतिक तरीका मालूम है और वो ऐसे इसके अंदर कह दीजिए केमिकल कह दीजिए या ऐसे फाइटिंग एलिमेंट्स कह दीजिए जो इसमें शामिल हैं। जब इनको भिगोया जाता है तो बादाम को मैसेज मिलता है कि चलो जी भी उगने का टाइम आ गया, यानी बोने का टाइम आ गया। तो ऐसे में क्या है कि उसकी जो फाइटिंग एलिमेंट्स हैं वो सतह पे आ जाएँगे, छिलके के पास आ जाएँगे, क्योंकि जब इसको बोया जाएगा या ज़मीन में डाला जाएगा तो ऐसे बहुत सारे जीव जंतु कीड़े हैं जो इसको खाने का या इसको अंकुरित होने से पहले का या इसको उगने से पहले इसको नष्ट करना चाहेंगे। तो इसकी जो प्रतिरोधक क्षमता है, इसके जो फाइटिंग एलिमेंट्स हैं वो छिलके पे आ जाएँगे और ऐसा नहीं करने देंगे। वर्तमान में जो खेती होती है उसमें भी बहुत सी बार, जैसे मूंगफली खेती है तो उसमें होता है कि आप चार से आठ घंटे पहले, क्योंकि आजकल कीड़े थोड़े एडवांस हैं और लेटेस्ट आ गए, तो बीज को किसी न किसी रसायन से भिगो के पाँच सात घंटे पहले रख दिया जाता है, कि कभी-कभी एक दिन पहले भी रखा जाता है, और ताकि दूसरे दिन उसको दीमक है या कीड़े मकोड़े नहीं लगे। यानी प्रकृति ने हमें ऑलरेडी ये चीज़ दी है कि इसके अंदर अपने बचाव की क्षमता है। अब क्योंकि हम इसको कच्चा खा रहे हैं, इसको हम बोने के लिए काम में नहीं ले रहे हैं, तो ऐसे में हमें उसका छिलका छीलना है और उस छिलके को उतार के फेंक देना है और बाद में बचे हुए बादाम को या जो भी हमारा अंकुरित भोजन है उसको हम खाएँ। अक्सर ये पद्धति इसलिए चली थी क्योंकि प्राचीन काल में कोई इस तरह के प्रिजर्वेटिव नहीं थे जिसके लिए हम कोई पद्धति अपनाते थे। तो अंकुरित भोजन करने का जो आयुर्वेदिक कारण है, साइंटिफिक रीज़न है, वो ये है कि उसमें पाए जाने वाले टॉक्सिन जो उसको बचाते हैं वो छिलके पर आ जाते हैं और हम छिलका छील देते हैं और हम उसको खा लेते हैं। Thank you.